ठीक है, कैसे हैं आप सब? गर्मी लग रही है? लग रही है? लगनी चाहिए। <laughs> दोस्तों, बहुत कुछ सोचा था कि जब डायमंड बनेंगे बहुत सारी बातें करेंगे। थोड़ा सा मैं फ़ोन फ्रेंडली हूँ तो काफ़ी सारे नोट्स बनाए थे, बहुत सारी बातें सोचे थे, बहुत सारी बातें करेंगे, लेकिन बहुत टाइम के बाद ये सपना पूरा हुआ है, बहुत समय के बाद ये सपना पूरा हुआ है और मैं स्टक हो गया हूँ कि मैं क्या बोलूँ, लेकिन जो भी बोलूँगा दिल से बोलूँगा, कुछ भी झूठ और फरेब नहीं बोलूँगा। हाँ कि ना? आज ये दिन मेरे लाइफ में आया है, इसका सबसे बड़ा श्रेय उस भगवान को जाता है जिसने हमें इस दुनिया में लाए, हमारे मदर फादर को जाता है जिन्होंने पैदा किया, और उससे भी ज़्यादा श्रेय आज मेरी सिस्टर बैठी है जिन्होंने मुझे 12वीं जब मैं करके दिल्ली आया था तो इनके पास था, और एक बेटा को जैसे मानती है वैसे मुझे मानती है। मैं चाहूँगा एक बार मेरी प्यारी बहन है, बड़ी बहन है, माँ के समान है, उसके लिए एक जोरदार तालियां। बहुत बड़ा रोल है मेरे जीवन में। मेरी सास आई हुई है आज, अपने ऐसे दामाद को देख के बहुत खुश होते हो कि हाँ कि ना, ऐसा स्वागत तो शादी में भी नहीं हुआ था, क्योंकि लोग ही 400-500 आए थे तो शादी में स्वागत होगा कहाँ से। और उससे भी बड़ा श्रेय, सबसे बड़ा श्रेय एक आदमी को दूंगा जिसको मैं कभी जीवन में भूल नहीं सकता हूँ, जगदीश सर। आप सब जानते हैं, हम सबके डायमंड, एक जोरदार तालियां उनके लिए। अगर आज मेरे जीवन में वो नहीं आते, मुझे फोर्स नहीं करते SLPS के लिए, तो आज ये दिन मैं आज देख नहीं पाता। और उसके बाद मैं क्या बोलूँ, पहली मीटिंग थी महिपाल सर से। देखो, हमने भगवान को देखा नहीं है, लेकिन सर के रूप में आज भगवान ही है। आज हम जैसे कितने हजारों लोगों के जीवन को बदल दिया है, तो एक जोरदार तालियां गुरुदेव के लिए। और उसके बाद मैं ऋणी हूँ अनुज सर का। इतने इतने फास्टेस्ट अचीवमेंट लेते हैं, एक आदमी जो सोचता है वो कर जाते हैं, हम जो सोचते हैं वो पहले से कर जाते हैं। बहुत कुछ सीखा है, एज में हमसे भले ही कम हो लेकिन बहुत कुछ सीखे हैं और दुनिया दीवानी है। एक जोरदार तालियां गुरुदेव के लिए। और मैं अगर नाम एक इंसान का ना लूँ जिसके बिना मैं यहाँ हूँ, जगदीश सर ने ज्वाइन कराया, ज्वाइन करा करके एक जिम्मेदारी दी चमन सर को। आप सब जानते हैं फास्टेस्ट है पूरे कंपनी में, और चमन सर को रूबी स्टार से मुझे लगा कि चमन सर के साथ मुझे काम करना चाहिए, मेरे काम में तरक्की होगी। और जिस दिन से चमन सर का हाथ पकड़ा हूँ, तरक्की नहीं सर, तरक्की का बाप हो रहा है। तो इन सभी महान विभूतियों का मैं ऋणी हूँ। आज मैं यहाँ हूँ, मेरा कारण नहीं है यहाँ पे, मैं यहाँ हूँ इसका सबसे बड़ा कारण ये सभी लोग हैं, ये सभी ऐसे हैं सर। आप अगर इनका हाथ पकड़ के चल दिए तो कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे, और ये तो शुरुआत है।
लेकिन दोस्तों, कहते हैं कि डायमंड बनना बहुत मुश्किल काम है। मैं भी सोचता था बहुत मुश्किल काम है। बहुत मुश्किल काम डायमंड बनना नहीं है। डायमंड बनना तो बच्चों का खेल है, डायमंड बनना तो बहुत आसान है। लेकिन डायमंड बनने के बीच में जो हर्डल्स आती है, जो परेशानी आती है, जो स्टक आता है, जो दिल में नेगेटिविटी आती है, उसको अगर आपने पार कर लिया तो आपको डायमंड बनने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि डायमंड बहुत बहुत बड़ा गेम नहीं है, बहुत छोटा गेम है। जिस दिन आप बनेंगे तब आपको पता चलेगा। हाँ, जब तक आप नहीं बने हैं हो सकता है कि बहुत बड़ा गेम हो आपके लिए, लेकिन ये बहुत बड़ा गेम है नहीं। लेकिन जो हर्डल्स है, मेरे लाइफ में भी कई सारे हर्डल्स आए। आप सोच के देखिए, एक आदमी HDFC bank में मेरी छोटी सी नौकरी थी, 26,900 रुपये में महीने का कमाता था। अगर मैं नहीं करता SLPS, अगर मैं SLPS में नहीं आता, इन महागुरु लोगों की बातों को नहीं मानता, आज 26,900 रुपये कमाने वाला व्यक्ति आपके सामने खड़ा है जो दिन का 28,000 रुपये कमाता है, दिन का 28,000 रुपये। आप सोच के देखिए क्या होता, क्या होता अगर मैं SLPS नहीं करता, क्या होता अगर मैं इन महान विभूतियों की बातों को नहीं मानता। आज 1 2 3 4 दिन, हार्डली 5 या 7 दिन के अंदर मैं एक premium luxury car Audi A4 में आ जाऊंगा। आप सोच के देखिए क्या होता, क्या होता। एक कमरे के मकान में मैं रहता था, एक कमरे के मकान, वो भी किराए का। आप सोच के देखिए अगर SLPS नहीं करता तो क्या होता। आज मैं अपने घर में रहता हूं जिसकी कीमत 60 लाख रुपए। आप सोच के देखिए, सोच के देखिए कि अगर SLPS नहीं करता, आप जैसे महान लोग, आप जैसे, आप में से मैं मुश्किल से 50 लोगों को नहीं जानता हूं, लेकिन इस हॉल के अंदर आज 1500 लोग हैं। आप हमें सुन रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। अगर SLPS नहीं करता तो, अगर SLPS समझ नहीं आती तो उस दिन अगर हमारा सिर ना में झुक जाता फिर क्या होता, क्या होता सर? आज सैटरडे है ना, आज छुट्टी रहती, क्योंकि HDFC में या किसी भी अच्छे बैंक में अब संडे सैटरडे दोनों दिन छुट्टी होती है। और आज मैं अपने वाइफ का 24 घंटे वाला पति होता, हाँ कि ना? और खाली आज और कल, लेकिन अगर SLPS कर रहा हूँ तो 24 घंटे का पति बन गया हूँ, हाँ कि ना? ना होता SLPS तो क्या होता। दोस्तों, सफ़र 26, 27, 28 महीने का है, लेकिन इस 28 महीने में भी बहुत ऐसी कहानियां हैं। मैं बहुत सारी कहानियां आपको इसी साल ब्लू डायमंड बन के सुनाऊंगा, आपको बहुत सारी कहानियां। लेकिन आज एक दो कहानी बताऊंगा। मुझे याद आता है, अभी हमारी वाइफ इमोशनल हो रही थी, हमने इसको बहुत सारे वादे किए, आपको पता होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं पता, मैं बता देता हूँ, बताना चाहिए भी। हमारी लव मैरिज है और लव मैरिज में एक मजबूरी बनती है, एक मजबूरी होती है कि जब आप लव मैरिज करते हैं उस टाइम पे बड़े सारे वादे उनके माँ बाप से, उनके चाहने वालों से करना होता है। इनके एक मौसा जी मेरे से बहुत सारे सवाल पूछे कि भाई तुम मेरे बेटी को कैसे रखोगे? मैंने बोला आपसे बढ़िया रखूंगा, ये वादा करता हूँ। और आज उनसे बढ़िया रख रहा हूँ। लेकिन अगर SLPS नहीं करता तो क्या होता। लेकिन दोस्तों इस बीच में एक बार ऐसी परेशानी आई जब मुझे लगा मुझे कुछ टिकट विकट लेने थे और उस टिकट का पेमेंट देना था, और मैं अपने सीनियर की बातों को 100% मानता हूँ। आज मेरे साथ एक बात सीख करके जाइए, अगर आप मानते हैं कि मैं डायमंड बना हूँ तो कुछ तो काबिलियत रहा होगा, ठीक है 1% तो रोल मेरा रहा होगा, लेकिन उस 1% के रोल में मेरे सारे महागुरु हैं। महिपाल गुरु जी तो भगवान है, उनसे तो बातचीत ही नहीं होती, अनुज गुरु जी से भी बहुत कम होती है, चमन सर से होती है। आप पूछ लीजिए मेरे सामने है, आज तक मैंने एक बात भी काट दिया होगा तो आप मेरे नाम से जो भी रखना है रख लेना, एक सिंगल बात मैं अपने अपलाइन का नहीं काटता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ वो व्यक्ति कभी मेरा बुरा चाह ही नहीं सकते हैं। अगर मेरा बुरा चाहेंगे तो उनका खुद ही हो जाएगा, वो मेरा बुरा क्यों चाहेंगे, हाँ कि ना? तो मेरी एक बात मानिए, अपलाइन ने जो बोल दिया उस बात में सिर्फ जी गुरु जी कहिए, आपका जीवन ना बदल जाए। क्या बोलूं सर, जीवन बदलेगा नहीं, खानदान बदल जाएगा, खानदान का नाम बदल जाएगा। बस आपको जी गुरु जी बोलना है। तो ऐसे ही मुझे टिकट लेना था, पैसे नहीं थे, मैंने समय दे दिया था। मैंने इसको बोला कि भाई तेरे पास कितनी ज्वेलरी है? इन्होंने बोला मुझे पता तो नहीं, आपने जितना बना के दिया होगा उतना होगा। मैं मंगलसूत्र छोड़ करके सारी ज्वेलरी इसका ले लिया और हम चले गए सुंदर बिहार, हमारे दिल्ली में मुथूट फाइनेंस है, सुंदर बिहार में जाके दे दिए। और वो ज्वेलरी देने के बाद मुझे 1,34,000 याद है, बुरे दिन भूलना नहीं चाहिए इंसान को, 1,34,000 रुपये मुझे मिला। 1 लाख मुझे टिकट का पेमेंट देना था, 34,000 कुछ खर्चे थे और मैं दे दिया। और आपको बताऊं आज तक वो ज्वेलरी मैं छुड़ा नहीं पाया। क्या नहीं किया, लेकिन वक्त ऐसा आया, SLPS में मेहनत किया, अपलाइन के सारे बात को माना, आज मैंने अपने वाइफ को 11.5 लाख का ज्वेलरी बनाकर दे चुका हूं, 11.5 लाख का। और अभी तो जमीन से निकले हैं, अभी तो जमीन से निकले हैं सर, क्या क्या होगा आप सोच के देखिए, बहुत कुछ होगा। तो जो भी परेशानी आती है, जो भी प्रॉब्लम आती है, उसको फेस करिए। भगवान बिना टेस्ट लिए आपको कामयाबी देगा नहीं, हर किसी का टेस्ट लेगा। आपने संत महात्मा को देखा होगा, बहुत सारी तपस्या करते हैं, वही भगवान जो उनको बाद में बोलते हैं तुम्हें क्या चाहिए बोलो, वही बहुत सारे हर्डल्स भेजते हैं, बहुत सारी परेशानियां भेजते हैं। लेकिन जब उससे वो लड़ करके उस परेशानियों को सामना करके जब वो अपने तप पे सफल हो जाता है तो वही भगवान आकर के बोलते हैं बता तुझे क्या चाहिए। तो उस हर्डल्स को, उस परेशानियों को आपको भी पार करना होगा। बहुत सारी बातें करने का मेरा बातचीत रहता नहीं है, मैं बहुत कम बोलने में विश्वास करता हूँ और बात इंसान वो जो काम ज़्यादा करे, बातें कम करे। बहुत सारी बातें करेंगे ब्लू डायमंड पे। आप सबने मुझे सुना, इतना सम्मान दिया, सभी महागुरु जी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.
एक बार जोरदार।